हम आज B S C A G part second में आर्टिफिशियल Insemination के बारे में स्टडी कर रहे थे। उसमें कंटिन्यूशन में हम Insemination Technique के बारे में स्टडी करेंगे। What are the Insemination Technique, अर्थात कृत्रिम गर्भाधान की टेक्निक क्या है। पशुओं में आर्टिफिशियल Insemination हेतु पशुओं में जो एआई की जो टेक्निक है that is rectovaginal method. इसमें कई टेक्निक है, उसमें जो परफेक्ट मेथड है, जो पॉपुलर मेथड है, जो टेक्निकल मेथड है, that is rectovaginal method. इसमें क्या करते हैं कि सर्वप्रथम हम एनिमल की जांच करेंगे और जिसमें कि सीमेन रखा जाता है उस यंत्र को बोलते हैं क्रायोकेन। क्रायोकेन से हम स्ट्रा निकाल कर उसका, अ, थोइंग करेंगे और द्रवीकरण करेंगे और जो एआई गन में लोड करके जो Insemination हेतु उसकी तैयारी करेंगे। इसमें जो टेक्नीशियन है उसके हाथ के नाखून कटे हुए होने चाहिए और हाथ पर प्लास्टिक के दस्ताना पहने हुआ होना चाहिए और साथ-साथ चिकनाई युक्त पदार्थ लगाएं जिससे कि हाथ को कोन के आकार में बनाते हुए हम रेक्टम में आसानी से प्रवेश करा सकें। तो ये तो था कि रेक्टोवेजाइनल मेथड में Insemination की जो टेक्निक है उसका प्रारंभिक तैयारी क्या है। फिर हम धीरे-धीरे रेक्टम में गोबर बाहर निकालें, हाथ, हाथ, हाथ प्रवेश कराएंगे, गोबर बाहर निकालें। ध्यान रखें कि उसके जो गुदा में, अ, गुदा में हवा प्रवेश न करे और जो सर्विक्स को सावधानी से पकड़ लें और अंगूठा गर्भाशय ग्रीवा के बाह्य मुख एक्सटर्नल ऑस पर रखेंगे, अंगूठा एक्सटर्नल ऑस पर रखेंगे। जो इसमें जो हेल्पिंग हैंड होगा, जो आप, आपका सहायक होगा, वो उस एक्सटर्नल ऑस को चौड़ा करने के लिए निर्देशित करें और उसको कहना जैसे जो वल्वाज है, जो, जो, जो भग है, वल्वा है, उनको चौड़ा करने के लिए निर्देशित करें और गन प्रवेश कराते समय ये इस भगोष्ठ को प्रवेश नहीं करें।
ठीक है? और तैयार गन को हम क्या करेंगे, 45 डिग्री का कोण बनाते हुए योनि में प्रवेश कराएँ, वेजाइना में प्रवेश कराएँगे तथा इसके पश्चात 90 डिग्री के कोण पर लाकर इसे आगे की तरफ बढ़ाएँगे एआई गन को। हाथ से गर्भाशय जो जो गिरवा है, हाथ से जो गर्भाशय गिरवा जो सर्वेक्स है, कर्वेक्स है, सर्वेक्स है, उसको आगे की तरफ धकेलें जिससे कि योनि मार्ग में आए फोल्ड सीधे हो जाएंगे, अन्यथा गन किसी भी फोल्ड में फंसकर रुक सकती है। जैसे ही एआई गन गर्भाशय ग्रीवा के मुख तक पहुँचे तो अंगूठा वहीं से हटाकर गन को एक्सटर्नल ओस की तरफ डायरेक्ट करेंगे। अब मध की अवस्था में क्या होता है कि ओस का मुख, ओस खुला होता है, अतः गन आसानी से प्रवेश कर जाती है और गर्भाशय ग्रीवा में अनेक फोल्ड होने के कारण गन को आगे पीछे दाएं बाएं लेते हुए आगे बढ़ाएं, कहीं रुकने पर ज़्यादा दबाव न लगाएं। और इसमें वीर्य जो सीमेन छोड़ने से पहले हम ये सुनिश्चित करेंगे गन गर्भाशय ग्रीवा में ही प्रवेश करिए, गन जो कर जो सर्वेक्स है कर्वेक्स में ही प्रवेश करिए। यदि नहीं गर्भाशय ग्रीवा में प्रवेश करी या नहीं, यदि गन का सिरा गर्भाशय ग्रीवा में प्रवेश कर गया तो हमें ये भाग महसूस नहीं होगा, अन्यथा पिछला भाग हम योनि क्षेत्र में हाथ लगाकर योनि क्षेत्र में हाथ से महसूस कर कर सकते हैं। इसके अलावा यदि हम बाहर से गन को हिलाते हैं तो हमें गर्भाशय ग्रीवा क्षेत्र में हलचल महसूस होती है। तो जो कहने का मतलब है कि हम जो सीमेंट छोड़ेंगे, जो वीर्य छोड़ेंगे, वो हम सुनिश्चित करेंगे कि गन हमारी गर्भाशय ग्रीवा में ही होनी चाहिए, अन्य भाग में नहीं होनी चाहिए, तभी हमारा इंसेमिनेशन सक्सेस माना जाएगा। और सीमेन इस वीर्य को छोड़ने का उचित स्थान मध्य ग्रीवा अथवा उसका अग्रभाग होता है, ठीक है। और वीर्य छोड़ने के पश्चात धीरे से गन को निकालें तथा दूसरे हाथ से जनन अंगों की मालिश करते हुए रेक्टम के अंदर से हाथ बाहर निकालें। जब हम ए आई गन से सीमेंट छोड़ देंगे तो धीरे धीरे गन को निकालेंगे और दूसरे हाथ से हम जो उसके जनन अंग है उनकी मालिश करते हुए रेक्टम के अंदर से हाथ बाहर निकालेंगे। जैसा कि इस चित्र में दिखाया गया कि हमको कैसे ए आई गन से प्रवेश करना है और।
जो दूसरा हाथ है जो कि अंदर रहता है, वो किस प्रकार एआई गन को उसमें सर्विक्स में प्रवेश कराता है। और इसमें जो इंसेमिनेशन की जो टेक्निक है that is rectovaginal method. और इसमें जो लिक्विड नाइट्रोजन है और जो क्रायो क्रायोजेनिक जो जार है लिक्विड नाइट्रोजन, ये क्रायोजेनिक अथवा अत्यधिक ठंडा होता है। जब कोई गैस गैसीय अवस्था से तरल अवस्था में रूपांतरित होती है तो उसे हम क्रायोजेनिक लिक्विड कहते हैं। इस, इसी प्रकार जब वायुमंडल में उपस्थित नाइट्रोजन को हम कम तापक्रम एवं दबाव पर तरल रूप में परिवर्तित किया जाता है तो उसे हम लिक्विड नाइट्रोजन कहते कहते हैं। लिक्विड नाइट्रोजन क्या है कि वायुमंडल में उपस्थित नाइट्रोजन को हम कम तापक्रम और दबाव पर जब लिक्विड अवस्था में परिवर्तित करते हैं तो लिक्विड नाइट्रोजन कहलाती है। सामान्य तापक्रम और दाब पर तरल नाइट्रोजन रंगहीन, गंधहीन, स्वादहीन होती है। ये लिक्विड नाइट्रोजन क्या होती है? रंगहीन, गंधहीन, स्वादहीन। रासायनिक दृष्टि से निष्क्रिय उदासीन तरल है, विषैली नहीं है, अज्वलनशील है और अन्य तरल पदार्थ में अघुलनशील है, अचुंबकीय है तथा ताप और विद्युत दोनों से कम संचालक है। तरल रूप में इस नाइट्रोजन का तापक्रम माइनस वन नाइन्टी सिक्स, एक सौ छियानवे डिग्री सेंटीग्रेड है। अतः इसका प्रयोग कूलिंग एजेंट के रूप में भी किया जाता है। इस लिक्विड नाइट्रोजन का जो तापक्रम है माइनस वन नाइन्टी सिक्स, एक सौ छियानवे डिग्री सेंटीग्रेड है, अतः ये कूलिंग एजेंट के रूप में भी काम में आता है। ये लिक्विड नाइट्रोजन का उपयोग आधुनिक युग में पशुपालन और ट्रीटमेंट के क्षेत्र में बहुत व्यापक रूप से इसका प्रयोग किया जाता है। लिक्विड नाइट्रोजन फ्रोजन सीमेन के स्टोरेज, भंडारण, संग्रहण एवं एआई प्रणाली का एक प्रमुख भाग है। Liquid nitrogen that is a important part of AI. It's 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 required for the storage of semen. इसका जो हिमी जो फ्रोजन सीमेन के भंडारण के लिए लिक्विड नाइट्रोजन का होना आवश्यक है। जो चिकित्सा के क्षेत्र में जो वैक्सीन है, टीकों का संग्रह, जांच हेतु जो रक्त लिया हमने, ब्लड है या टिश्यूज़ है या बोन्स है, शरीर के अंग, अन्य जैविक नमूनों का संग्रह लिक्विड नाइट्रोजन में किया जाता है।
लिक्विड नाइट्रोजन के प्रयोग के समय सावधानियाँ। अत्यधिक कम तापक्रम होने के कारण शरीर की चमड़ी पर इसका प्रभाव डालता है, जो अत्यधिक तापक्रम डालता है अथवा इससे चमड़ी जल जाती है। छोटे बंद कमरों में तरल नाइट्रोजन के साथ काम करने से घुटन तथा श्वास में तकलीफ महसूस होती है, क्योंकि वातावरण में ऑक्सीजन कम और लिक्विड नाइट्रोजन की मात्रा बढ़ जाती है। अतः छोटे कमरे में ऑक्सीजन के साथ, नाइट्रोजन के साथ काम करने पर घुटन और सांस संबंधी तकलीफ भी हो सकती है। लिक्विड नाइट्रोजन के साथ काम करते समय हाथों में दस्ताने, पाँव में जूते, आंखों पर चश्मा लगा होना चाहिए। यदि शरीर का कोई भाग लिक्विड नाइट्रोजन से जल जाए अथवा आंख में चली जाए तो तुरंत ठंडे पानी से बार बार धोना चाहिए। और लिक्विड नाइट्रोजन का कंटेनर का सेफ्टी वाल्व भी अच्छी तरीके से बंद होना चाहिए। तो ये तो था एआई और लिक्विड नाइट्रोजन के बारे में हमने स्टडी किया। Thank you.